हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Piyush Chauhan और आज हम बात करने वाले हैं किस तरह से हमें BOARD EXAM को टैकल करना चाहिए ताकि हम अपना मैक्सिमम पोटेंशियल बाहर निकाल कर ला सकें। सो, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि सीबीएसई ने अभी रिसेंटली अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर सैम्पल पेपर अपलोड करे हैं, तो वहां से जाकर आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक डाल दूंगा, वहां से भी जाकर भी पेपर्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। I hope आपने मेरी लास्ट वाली वीडियो एनईपी 2020 ज़रूर देखी होगी। अगर आपने नहीं देखी तो मैं ऊपर आई बटन में उसका लिंक डाल दूंगा, आप वहां से जाके उसे देख सकते हैं। सो एनईपी 2020 लागू करने का मेन मोटिव ये था कि हम इंडियन एजुकेशन सिस्टम को लेवल अप कर कर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के साथ मैच कर सकें और हम नॉलेज को प्रेफरेंस दें ओवर क्रैमिंग। सो इस पॉलिसी को एक सक्सेसफुल पॉलिसी बनाने के लिए सीबीएसई ने भी अपना योगदान दे दिया है प्रोमिनेंट चेंजेस इंट्रोड्यूस करके। जहां पहले सीबीएसई के पेपर मोस्टली थियोरेटिकल बेस्ड होते थे और वो आपकी क्रैमिंग एबिलिटीज को टेस्ट करते थे, वहीं अब इन चेंजेस की वजह से आपकी cognitive skills, logical skills, exam temperament, stress management, focus, conceptual clarity को ज़्यादा महत्व दिया जाएगा। सो I hope इतनी बातें तो हमें यहाँ क्लियर हो गई होंगी। ओके, तो हम बोर्ड वाइज मैं आपको यहाँ पर गाइड करने की कोशिश करूंगा कि क्या चेंजेस आए हैं बिफोर एनईपी और आफ्टर एनईपी एग्जाम पैटर्न में हमारे। तो बिफोर एनी टेंथ बोर्ड में short answer type, long answer type question आते थे, वही 1 2 3 4 नंबर के हिसाब से। पर अब यही क्वेश्चन का डिवीजन आपके एमसीक्यू टाइप से, short answer type, long answer type, case studies और फैक्ट्स एंड ओपिनियन पर क्वेश्चंस आएंगे। इतना वेरिएशन ले आए हैं जिस वजह से आपको अडेप्टिव नेचर होना चाहिए आपका कि आप क्वेश्चन देखें, उसे डाइजेस्ट कर पाएं और फिर सॉल्व कर पाएं। क्वेश्चन देखने में नया लगेगा। जैसे आप पिछले ईयर की बात करें, जब आप पास्ट ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आपको बहुत एक रिपीटेटिव नेचर दिखता है, मोनोटोनस नेचर दिखता है कि हाँ इसी टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। क्वेश्चन सेम नहीं होते, पर उनका जिस हिसाब से फ्रेमिंग होती है, क्वेश्चन की फ्रेमिंग, वो बहुत हद तक सेम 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 रहती है कि इनमें इंटरनल चॉइसेस आएगी, इसमें ये इस तरह से होंगे क्वेश्चन। पर अब जो क्वेश्चंस आए, अगर आप सैम्पल पेपर उठा के देखोगे, जैसे मैं आपको यहाँ पर अभी आगे दिखाऊंगा सैम्पल पेपर, एक कुछ क्वेश्चन जैसे मैथ्स का दिखाऊंगा, क्वेश्चन होते इजी हैं पर इस तरह से फ्रेम करे जाते हैं कि वो लगता है कि फर्स्ट लुक में कि वो क्वेश्चन होगा नहीं, ये हमने ऐसा कुछ पढ़ा ही नहीं है, ये क्या अजीब सा चीज आ गई, ये क्या आउट ऑफ सिलेबस हो गया, ऐसा लगेगा। पर जब आप क्वेश्चन आगे पढ़ोगे, एक बार उसे एड्रेस करोगे, तो वह क्वेश्चन एक्चुअल में ईजी होगा। जैसे मैं आपको यहाँ पर अभी मैथ्स का क्वेश्चन दिखाता हूँ एक।
आप यहाँ देख रहे हैं कि एक पैराबोला के बारे में बता रखा है, एग्जामिनर ने आपको एक्सिस ऑफ सिमेट्री बता दी, वर्टेक्स दे दिया, ओ इतनी सारी चीजें बता दी, एक रियल लाइफ ब्रिज का एग्जांपल दे दिया, और आप कंफ्यूज हो गए कि भाई ये क्या दे रखा है, ये फोटो वोटो पकड़ा दी, मैथ्स के पेपर में फोटो कहाँ से आ गई। पर आप क्वेश्चन देखो एक बार क्या पूछ रखे हैं, जीरोस क्या होते हैं, इसके पर्टिकुलर इक्वेशन के sum of the roots equation बता दो। अब आप ये बताओ, जब हम एक बच्चा टेंथ क्लास का क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक चैप्टर करता है अपने मैथमेटिक्स में, उसमें वो क्या पढ़ता है, जीरोस ऑफ द रूट्स बता दो, पॉलिनोमियल इक्वेशन है या नहीं है ये पूछ लेते हैं। वो पूछ लेते हैं कि भैया इस पर्टिकुलर सम दे रखा है, प्रोडक्ट दे रखा है, इक्वेशन बना के दिखा दो, यही सब तो पूछते हैं और यही सब वो पढ़ता है। पर क्वेश्चन फ्रेम इस तरह से कर दिया कि बंदा कंफ्यूज हो जाता है। अब इसमें आपको अगर पैराबोला के बारे में एग्जामिनर ने एक प्रायर इंफॉर्मेशन दे दी, उसने सब आपको समझा दिया कि हाँ ये एक्सिस ऑफ सिमेट्री होती है, ये इस तरह से होता है, ये इस तरह से, आप उस चीज को डाइजेस्ट कर लो कि ये पैराबोला की, ये नहीं है अगर आपने एक वर्ड अलग सा पढ़ लिया पैराबोला बता दिया, ओ ये क्या आ गया आउट ऑफ सिलेबस हो गया, नहीं नहीं नहीं, एग्जामिनर आपको समझा भी तो रहा है इस क्वेश्चन को लेके। जैसे अब एक ये स्केल वाला क्वेश्चन आया, ये क्वेश्चन कितना आसान है, ये आपको उसने पहले ही प्रायर एक इंफॉर्मेशन दे दी, उसने समझा दिया कि भाई ये इस तरह से काम करती है, अब इस चीज में अडेप्ट करो, इस इंफॉर्मेशन को किस तरह से यूज करोगे आप आंसर निकालने में। अब इसी तरह से हम ट्वेल्थ बोर्ड की बात करते हैं। अब अगर हम ट्वेल्थ बोर्ड की बात करें तो वो इतना कुछ प्रोमिनेंट नहीं देखने को मिलता क्योंकि हमने पिछले साल ही एमसीक्यूज वगैरह देख लिए थे और वो पहले भी आते थे। एमसीक्यू इतनी बड़ी चीज नहीं है हमारे ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जाम में। पर हाँ, ये मैं कहना चाहता हूँ, जैसे मैं पीसीएम से हूँ, मैंने ये चीज बहुत रियलाइज करी, जैसे फॉर एग्जाम्पल फिजिक्स के पेपर में, कि पेपर बहुत ही ज्यादा अब कंसेप्चुअल क्लैरिटी पर ज्यादा आता है as compare to theoretical part. पहले डेरिवेशन ज्यादा आती थी, आपके क्वेश्चंस आते थे उस बेसिस पर कि किस तरह से आप इस चीज को करोगे, गिव रीजंस आ जाएँगे। पर अब क्वेश्चन न्यूमेरिकल बेस्ड है, पूछ लेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ, मैग्नेटिक फील्ड बताओ, यहाँ कैंसिल होगी, यहाँ नहीं होगी, क्यों होगी, क्या होगी, वो जस्टिफाई करने को बोलेगा आपके आंसर को आप तुक्का नहीं बैठ सकते जब तक आप उसे सॉल्व नहीं कर लेते। पहले आपको डेरिवेशन रटनी पड़ती थी और अब आपको डेरिवेशन समझनी पड़ेगी ताकि आप क्वेश्चंस कर सको, क्योंकि क्वेश्चन डेरिवेशन बेस्ड ही होते हैं, पर उस क्वेश्चन को करने के लिए आपको डेरिवेशन समझ में आनी चाहिए, ना कि रटनी होनी चाहिए। आपको स्टेप नहीं याद रखने, आपको ये समझना है कि वो स्टेप हो क्यों रहे एक के बाद। ये एक मेजर चेंज है जो कि आपकी इन जो मैंने आपको पाँच पैरामीटर बताए थे पहले, जो आपके स्किल सेट यूज करते हैं वो टेस्ट करेंगे इन चीजों को, इन क्वेश्चंस की फ्रेमिंग और जिस तरह से पूछे जाते हैं वो अकॉर्डिंगली टेस्ट हो जाएगा। तो अब हम बात करते हैं ट्वेल्थ बोर्ड की कि उसमें क्या-क्या चेंजेस आए हैं। जैसे कि उसमें आपके देखेंगे तो Question assertion reasoning पे बहुत बेस्ड आ रहे हैं, पैराग्राफ पर क्वेश्चंस आए हैं, एमसीक्यू पर है, शॉर्ट आंसर टाइप जो कि न्यूमेरिकल बेस्ड है और लॉन्ग आंसर टाइप है, fill in the blanks question आ रहे हैं। तो ये बहुत ही बहुत ही ज्यादा वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आ गए हैं। क्वेश्चन भले एक एक नंबर के हो, पर यही ट्रिकी पार्ट होता है। आप ये देखो, जो छह नंबर वाले क्वेश्चन है वो देखें तुम बहुत ही एनसीईआरटी से उठ के आ गया, चाहे वो मैथ हो, फिजिक्स हो, और शायद टेंथ का हो या ट्वेल्थ का हो। क्यों? क्योंकि भाई अगर जो बच्चा एक्चुअल में जो समझ नहीं सकता, सिर्फ रट सकता है, वो एक्चुअल में सिर्फ अब पासिंग मार्क्स ला सकता है, ना कि वो टॉप मारेगा। टॉप मारेगा वो बच्चा जो एक्चुअल में पढ़ता है, क्योंकि एक एक नंबर वाले क्वेश्चन में आपको कोई थीसिस नहीं लिखनी है कि इतना लिख दिया दो नंबर मिल गए, इतना लिख दिया चार नंबर मिल गए। नहीं नहीं नहीं, अब कहानी के नंबर नहीं है, एक्चुअल नंबर है कि तुम कितना निकाल पाते हो, न्यूमेरिकल में किस तरह से सॉल्व कर पाते हो, एक पर्टिकुलर रीजनिंग में एक दो लाइन में तुम पर्टिकुलर रीजन दे पाते हो, तुम राम कथा लिख रहे हो। क्योंकि अब जो ये राम कथा लिखने वाला सेक्शन है ना, ये तो हट जाएगा, और जो क्वालिटी आंसर देते हैं, जो बच्चे पहले जूझते थे, क्योंकि वो क्वालिटी आंसर जानते हैं पर वो राम कथा नहीं लिख सकते, उस चीज को एलेबोरेट करके नहीं लिख पा रहे, उन्हें पता है कंसेप्ट पर वो समझा नहीं सकते। वो जिनकी राइटिंग स्किल अच्छी नहीं होती है वो बच्चों के नंबर कम आते हैं। तो अब वो वाले बच्चे ग्लोरीफाई करेंगे और ये जो बच्चे राम कथा लिखते हैं पीछे चले जाएँगे। वही नॉलेज को प्रेफरेंस दी जाएगी ओवर क्रैमिंग। अब हम, अब हमें इस देश को बच्चे वो नहीं चाहिए कि जो एनसीईआरटी से टिपा टिपाया क्वेश्चन रटा रटाया एकदम एनसीईआरटी की लैंग्वेज छाप दे पेपर में। नहीं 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 नहीं, अब चाहिए वो बच्चा जो एनसीईआरटी की लैंग्वेज समझे, अपने दिमाग में रजिस्टर करे और पेपर में उस नॉलेज को यूज करके question solving, actual daily life problem solving कर सके। वो है एक्चुअल पेपर। वही आपके एक्चुअल में यार सीख ही वो ही रहे हो ना, तुम पढ़े इसलिए रहे हो ताकि तुम प्रॉब्लम सॉल्व कर सको, ना कि तुम रट सको। एक बात बताओ यार तुम, आ, जैसे मान लो मैं इंजीनियरिंग वाले बंदा हूँ, एक तुम सिविल इंजीनियर हो, ठीक है, तुमने रट लिया, बहुत सारी चीजें रट ली कि भाई ये सीमेंट डालेंगे, इस तरह से बिल्डिंग बनेगी, ये बेस, ये वो। तुम्हें रियल लाइफ एग्जाम्पल मतलब कुछ एप्लीकेशन आता ही नहीं है। खुदा ना खास्ता तुम अपनी साइट पर और कुछ एकदम अनप्रिडिक्टेबल सिचुएशन पैदा हो जाती है, तो तुम क्या बुक अपनी बुक छाटोगे? नहीं ना, नहीं छाटोगे ना। तुम्हारी इतनी एबिलिटी होनी चाहिए, तुम्हारा इतना बढ़िया स्किल सेट, तुम्हारा दिमाग इतना ट्रेन होना चाहिए कि उस सिचुएशन में तुम अब अपने आप को अडेप्ट करो और स्टिपुलेटेड टाइम में एक राइट डिसीजन लो जो सबके लिए सही हो। समझ रहे हो? इसीलिए ये सारे चेंजेस लाए गए हैं, ये क्राइमिंग वाला फैक्टर हटाकर नॉलेज को प्रेफरेंस दी गई है। अब मैं तुम्हें पीसीएम का एज थोड़ा अच्छे से समझा सकता हूँ, क्योंकि मैं पीसीएम से ही मैंने अपनी ट्वेल्थ करी है और इंजीनियरिंग कर रहा हूँ, तो इसका मैं पर्सपेक्टिव ठीक से तुम्हें समझा सकता हूँ। देखो भाई, एक इंजीनियरिंग में एग्जाम होता है जेई एडवांस का आईआईटीज में लेने के लिए।
अगर आप जेईई एडवांस का पेपर देखोगे ना पैटर्न, तो उसमें क्वेश्चंस किस तरह के आते हैं आपके, fill in the blanks, subjective, numerical, integer, match the following, MCQ, multiple correct questions, etcetera etcetera, paragraph comprehensions भी आते हैं। तो भाई देखो, आईआईटी जेईई अगर आपने सुना हो तो ये वर्ल्ड का टफेस्ट एग्जाम में से एक आता है। तो क्यों है ये टफ? या क्वेश्चन की वजह से? पेपर क्वेश्चन की वजह से टफ नहीं होता, कंसेप्ट वही है, सब्जेक्ट वही है, पीसीएम कंसेप्ट भी सेम सेम है, क्वेश्चंस भी उसी कंसेप्ट के अराउंड, और वही जैसे अगर हम देखें डाइपोल से क्वेश्चन है तो पक्का है डाइपोल से क्वेश्चन आएगा और इस तरह का होएगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक से क्वेश्चन आएगा, फील्ड मिक्स कर, फील्ड को मैकेनिक्स के साथ मिक्स कर देगा और क्वेश्चन आपको फ्रेम करके दे देगा, सबको पता है। पर क्वेश्चन टफ होता है किस लिए? क्योंकि उसका ना नेचर बदल जाता है, वो पूछता ही इसी तरीके से है, आपके क्वेश्चन को आपके सामने इस तरह से फ्रेम कर देगा कि आपको लगा और भैया ये मेरे से सवाल नहीं होने वाला, ये बहुत टफ है। पर वो एक्चुअल में टफ होता नहीं है। हमारे पेपर में जेईई एडवांस में पैराग्राफ देते हैं, इतने बड़े बड़े पैराग्राफ, देख कर डर जाता है। पर नहीं यार, वो तुम्हें पैराग्राफ में समझा रहे हैं कि भाई ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे होता है, और उस पैराग्राफ के बेसिस पर ही आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पैराग्राफ इस तरह से जैसे तुम इंग्लिश लिटरेचर में करते हो, इतना बड़ा पैराग्राफ आता है रीडिंग सेक्शन में। एक बात बताओ, जब वो इतना बड़ा पैराग्राफ आता है तो तुम क्या डर जाते हो? छोड़ देते हो रीडिंग के वो क्वेश्चंस? नहीं छोड़ते ना, तुम करते हो ना अटेम्प्ट। कैसे करते हो? उस पैराग्राफ को पढ़ते हो, एक अडेप्ट करते हो उस पैराग्राफ में, तुमने पहली बार पढ़ा होता है, अडेप्ट करते हो और उस बेसिस पे तुम लास्ट में जो चार पांच क्वेश्चंस जैसे भी दे रखे हो तुमने सॉल्व कर देते हो। सेम यही तो होता है पैराग्राफ में। तुम डर क्यों जाते हो अगर तुम्हें एक नई चीज दिख गई? चीज वही है जैसे वो मैथ्स का हमने अभी टेंथ बोर्ड का क्वेश्चन देखा सैंपल पेपर में, चीज वही है जो तुमने पढ़ रखा है, बस क्वेश्चन को दिखाया अलग तरीके से, डायरेक्ट ना पूछ के उसने थोड़ा सा एक शक्ल बदल दी, सवाल वही है, चीज वही पूछी है और तुमने वही पढ़ा है, कुछ आउट ऑफ सिलेबस नहीं आता। अब इस चीज को करने का एक और बहुत बड़ा इंटेंशन था पीछे, वो ये था कि भाई हमें ना जो ये लेवल अप करना था इंडियन एजुकेशन सिस्टम को, वो ये था कि हम गैप खत्म कर सके पेपर के बीच में। अच्छा आप जरा ना एक बार देखो, ये मैं आपको टेंथ बोर्ड का दिखाता हूँ, ये आप टेंथ बोर्ड वाले देखो इस तरफ, इधर ट्वेल्थ बोर्ड वाले देखो, और इधर जेईई एडवांस का एक बार पैटर्न देखो, एक बार मैच करने की कोशिश करो। जब एनईपी से पहले था तो ये कुछ सीन था, जब एनईपी के बाद हुआ तो ये कुछ सीन है। एक बात बताओ, तुमने कुछ देखा है इसमें? पहले बिफोर एनईपी वाले सेक्शन में सीन कैसा आ रहा था कि भाई तुम्हारा ये short answer type twelfth board में भी आपके short answer type long answer type MCQ उसमें थोड़े बहुत आते थे सिंगल करेक्ट आते थे। और जेई एडवांस या जेईई मेन जैसे पेपर में आपसे पूछ रहा है कंसेप्चुअल क्लैरिटी वाले सवाल कि आप इस न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल बेस ज़्यादा आते हैं उसमें question fill in the blank सारे जेई एडवांस जैसे पेपर में fill in the blank comprehension paragraph ऐसे आप देख लो यहाँ पर। इतना बड़ा गैप था इन तीन चीज़ों में कि बच्चा कोप अप नहीं कर पाता था। आपने सुना होगा ना कि भाई ट्वेल्थ और बोर्ड साथ, ट्वेल्थ बोर्ड और जेईई मेन साथ में नहीं चल रहा। क्यों नहीं चल पाते साथ में? इसीलिए चल पाते क्योंकि एक में रट्टाफिकेशन चाहिए, एक में कंसेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए। अब तुम रटने में टाइम इन्वेस्ट कर लो कंसेप्चुअल कंसेप्ट सीखने में टाइम इन्वेस्ट कर लो, तुम पर डिपेंड करता है कि तुम किस पर क्या करोगे। और इन दोनों को साथ में लेकर चलने वाले बच्चे मोस्टली मीडियोकर होते नहीं है, पर वो रह जाते हैं क्योंकि वो ना तो ढंग से याद कर पाते हैं और ना ढंग से वो समझ पाते हैं। तो ना वो बोर्ड में ढंग का कर पाते हैं, ना वो मेंस में ढंग का कर पाते हैं। तो इसी चीज को खत्म करने के लिए ये चेंजेस इंट्रोड्यूस हुए। आप ये देखो ना, अब जब ये वाला सेक्शन है आफ्टर एनईपी, इसमें गैप कितना कम हो गया। जो जेई में पूछा जाएगा वही बोर्ड में पूछा जाएगा, जिसकी वजह से बच्चे को सेपरेट तैयारी नहीं करनी उस चीज के लिए। हाँ ये है कि जेई में क्वेश्चन थोड़े ऊपर के आते हैं और बोर्ड में थोड़े क्वेश्चन इजी होते हैं उसके कंपैरिजन में, जेईई मेन के कंपैरिजन में। पर फिर भी जो क्वेश्चन जिस तरह से पूछे जाते हैं और जिस तरह से आपकी हैबिट होनी चाहिए क्वेश्चन सॉल्विंग की, वो सिमिलर है। तो ये था मेन मोटिव इन सब चेंजेस को इंट्रोड्यूस करने का। शक्ल बदलने से क्वेश्चन नहीं बदल जाता, ये ध्यान रखना। और पेपर बहुत आसानी से निकल जाता है, कोई इतना टफ नहीं आता है सीबीएसई का पेपर। सिर्फ शक्ल बदली है भैया, क्वेश्चन वही है, समझ के करो। तुमने सब पढ़ रखा होता है, तुम्हें सब आता होता है। एक गहरी सांस लो, एक बार क्वेश्चन को रीड करो, उसे समझने की कोशिश करो, तुम सॉल्व कर लोगे, मुझे भरोसा है तुम पर। सो, इसी के साथ हम आज का वीडियो समाप्त करते हैं। I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट कर देना, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। I know video late हो गई है, मेरे पेपर चल रहे थे, पर अब हम रेगुलरली कंटेंट बढ़िया बढ़िया लाते रहेंगे। अगर आपको किसी चीज़ में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर देना, मैं आपके कमेंट सारे पढ़ता हूँ ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस ला सकूँ। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर आप मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर मैसेज कर सकते हैं, और मैं आपको नीचे ईमेल भी दे दूंगा, आप उस पर जाकर भी मेरे को ईमेल कर सकते हैं। मैं आपकी दिक्कतों को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा।